हेलो फ्रेंड्स, आज जो आप लोगों के लिए नया लेसन लेकर आए हैं वह Flamingo का lesson 2, Lost Spring, story of stolen childhood. Lost Spring का मतलब हुआ खोया हुआ बसंत। इस लेसन में लेखिका अनीस जंग, जो कि राउरकेला में 1964 ईस्वी में पैदा हुई थी, दो बच्चों के बारे में वर्णन करती हैं, इसलिए यह पाठ लगभग दो भागों में है। एक भाग में बांग्लादेश से आए हुए एक लड़का जिसका नाम है साहिब आलम, उसके बारे में वर्णन करती हैं, और जो दूसरा पार्ट है वह फिरोजाबाद, जो कि हमारे भारत देश में फिरोजाबाद चूड़ी बनाने वाले लड़के की अवस्था का वर्णन करती हैं। दोनों में ही बचपन की उस दशा का वर्णन है जो बहुत गरीबी, असहाय और निसहाय अवस्था में है, लेकिन दोनों ही लड़के जो गरीबी में पले बढ़े थे, चाहे वह साहिब आलम रहा हो या मुकेश रहा हो, दोनों ही महत्वाकांक्षी थे। तो हम सबसे पहले पार्ट 1 साहिब आलम के बारे में चर्चा करते हैं। लाइन बाई लाइन एक्सप्लेन करेंगे, आशा है कि आपको इजीली समझ में आएगा। Sometime I find a rupee in garbage. Garbage माने होता है कूड़ेदान। कभी कभी मुझे कचरे के या कचरे में एक रुपया मिल जाता है। Why do you do this? अब जो कचरा बीनने वाला लड़का है साहिब आलम, उससे लेखिका अनीस जंग एक दिन पूछती हैं, जब वह कचरा बीन रहा था तो उससे पूछती हैं, why do you do this, तुम ऐसा क्यों करते हो? I ask Sahib who is a whom I encounter every morning scrounging for gold in the garbage dump of my neighbourhood. अब मीनिंग देख लीजिएगा, इनकाउंटर माने सामना हो जाना, स्काउंजिंग माने होता है कोई सामान छुप करके या चुरा करके बीनना, गार्बेज माने होता है कूड़ा, डंप माने होता है ढेर, नेबरहुड माने होता है पड़ोसी या आसपास। आई आस्क साहेब, मैंने सा, मैं साहेब से पूछती हूँ, whom I encounter every morning, जिसका मुझे हर दिन सुबह सामना हो जाता है। Scrounging for gold in the garbage dump in my neighbourhood, जो मेरे आसपास में कूड़ेदान में से सोना ढूंढता है। Saheb left his home long ago, साहब ने अपना घर बहुत पहले ही छोड़ दिया था। Set amidst the green field of Dhaka, जो ढाका के हरे भरे खेतों के बीच में स्थित था। His home, उसका घर जो है ढाका के हरे भरे खेतों के बीच में था। Is not even the distant distant memory, जो स्मृति में दूर नहीं है। There were many storm that swept away their field and home. वहाँ पर his mother tells him, उसकी माँ उसको बताती है कि वहाँ पर बार बार तूफान आते हैं जिसके कारण उसके फील्ड मतलब खेत और घर नष्ट हो गए। That is why, इसी कारण से they left, इसी कारण से उन लोगों ने अपने घर को छोड़ दिया। Looking for gold in big city where he now live, और अपने घर को छोड़ा looking for gold in big city, बड़े शहर में सोने की तलाश में वे अपने घर को छोड़ दिए। वेयर he now live, जहाँ पर वे अब रहते हैं। I have nothing else to do, मेरे पास करने के लिए कुछ भी नहीं है। ही मटर्स, वह बुदबुदाता है, लुकिंग अवे, दूर दर देखते हुए। गो टू स्कूल, स्कूल जाओ। आई से ग्लिबली, ग्लिबली माने होता है चिकनाई से, चतुराई से। मैंने उसको चतुराई से कहा। Realising immediately how hollow the advice must sound, खोखली होना, मैंने तुरंत ही महसूस कर लिया कि मेरी जो, जो मेरा जो वादा है वह कितना, या सलाह जो है वह कितना खोखला है। या मैंने उसे एक प्रकार से यह भी कह सकते हो कि मैंने उसको एक बेदम, बेकार की सलाह दिया। There is no school in my neighbourhood, मेरे पड़ोस में कोई विद्यालय नहीं है। When they build one I will go, जब स्कूल बन जाएंगे तो मैं जाऊंगा। If I start a school, यदि मैं स्कूल शुरू करूं, will you come, क्या तुम आओगे? I ask, लेखिका उससे पूछती हैं, हाफ जोकिंग, थोड़ा मजाक करते हुए। यस he says, वह कहता है, स्माइलिंग ब्रॉडली, वह मुस्कुराते हुए जवाब देता है। ए फ्यू डेज लेटर, कुछ दिनों के बाद, I see him running up to me, कुछ दिनों के बाद मैं उसको अपनी तरफ दौड़ कर आते हुए देखा। A few days later I see him running up to me, कुछ दिनों के बाद मैंने उसको अपनी तरफ दौड़ कर आते हुए देखा। Is your school ready, क्या आपका विद्यालय तैयार हो गया?
It take longer to build a school, एक स्कूल बनने में लंबा समय लगता है, एक स्कूल बनने में लंबा समय लगता है। आई से मैं कहती हूँ। एम्ब्रेस्ड माने होता है लज्जित या शर्माते हुए। At having made a promise that was not meant, हमने जो वादा किया था उस वादे का कोई मतलब नहीं था, यानी बेकार के वादे में। कहने का मतलब आ, अपने झूठे वादे पर लज्जित होते हुए मैंने कहा। But promise like mine brood in every corner of his bleak. Bleak माने होता है बेरंग, ठीक है, बेरंग या बेरुखी, पर उसके सूखे जीवन के हरे हर कोने में मैंने जैसा वादा किया ऐसा वादा उसके जीवन में भरे पड़े थे। फिर देख लीजिए, बट प्रॉमिस लेकिन वादा, लाइक माइन मेरी तरह, abound in every corner of his bleak world, उसके बेरंग ब्लीक वर्ल्ड है, उसके बेरंग संसार में ऐसे वादे भरे पड़े थे। After month of knowing him, कई महीनों जानने के बाद यानी उसे परिचय होने के बाद, I ask him his name, मैंने उसका नाम पूछा। साहिब आलम, उसने जवाब दिया कि साहिब आलम है। कई महीनों सब उससे आने जाने से उसके उसका लेखिका का उसका परिचय हो गया। तो एक दिन पूछती हैं कि तुम्हारा नाम क्या है, तो वह बताता है साहिब आलम। ही अनाउंस्ड, उसने घोषणा किया। He does not know what it means, वह इसका मतलब नहीं जानता है। If he knows its meaning, यदि वह इसका मतलब या मायने समझता होता है, समझता lord of universe, lord of universe ब्रह्मांड, जिसका मतलब होता है दुनिया का मालिक। He would have a hard time believing it, hard time believing it, इसका मतलब समझने में उसको समय लगता। Unaware of what his name represent, उसके नाम का क्या मतलब है इससे अनजान होकर के ही roams the street with his friends, वह गलियों में अपने मित्रों के साथ घूमता। An army of barefoot boy, नंगे पैरों वाले बच्चों की एक सेना। Who appear like in the morning bird, जो सुबह जैसे चिड़िया आती है वैसे ही आता, सुबह के चिड़ियों की तरह वह उपस्थित होता या आता। एंड डिसअपियर माने गायब हो जाता है। एट नून, और दोपहर को वह चला जाता। ओवर मंथ, महीनों बाद, I have come to recognise each of them, महीनों बाद मैंने उन सबको पहचान लिया।
Why are not you wearing chappal? I ask one, मैं एक से पूछती हूँ, पूछा कि तुम चप्पल क्यों नहीं पहनते हो? My mother did not bring them down from the shelf. Shelf माना होता है टाण जिसको बोलते हैं आप लोग। मेरी माँ उसको टाण पर से नहीं उतारती हैं। ही आंसर सिंपली, वह बड़े सादगी से, सरलता से जवाब दिया। Even if she did will throw them off. Even if she did, यदि वह उसको उतार देती हैं, he will throw them off, वह उसको फेंक देगा। Added another who is wearing shoes, दूसरे लड़के ने कहा जो जूता पहने हुए था, that do not match, जो उसके आ, मेल नहीं करते थे, बेमेल जूता पहना हुआ था। When I comment on it, जब मैंने उसके जूतों पर टिप्पणी किया, ही सफल, सफल माने होता है अदला बदली करना, पैर रगड़ना। His feet, उसने अपने पैरों को रगड़ा। एंड सेज नथिंग, और कुछ नहीं बोला। I want shoes, मैं जूते चाहता हूँ। सेज ए थर्ड बॉय, तीसरे लड़के ने कहा, who has never owned a pair all his life, जिसने अपने पूरे जीवन में जूता पहना ही नहीं था। ट्रेवलिंग अक्रॉस the country, शहरों से यात्रा करते हुए, I have seen children walking barefooted, मैंने नंगे पैरों वाले बच्चों को यात्रा करते हुए देखा था इन सिटी, शहरों में, ऑन विलेज रोड, और गांव के, गांव की सड़कों पर। It is not a lack of money, यह पैसे का अभाव नहीं था, बट ए ट्रेडिशन, माने परंपरा होता है, टू स्टे बेयरफुट, लेकिन नंगे पैर होने की एक परंपरा थी। Is one explanation, एक लड़के ने बड़े अच्छे से व्याख्या किया। I wonder, मुझे, मैंने आश्चर्य किया, if this is only an excuse, मैंने आश्चर्य किया, if this is only an excuse, केवल एक बहाना है, to explain away a perpetual state of poverty. मैंने आश्चर्य किया कि यह एक लगातार गरीबी का एक बहाना है। I remember a story of a man from Udupi once told me, मुझे उडुपी के, उडुपी में रहने वाले एक व्यक्ति की कहानी याद आ गई, उसने जो मुझसे कहा था। उडुपी में रहने वाले एक व्यक्ति की कहानी हमें याद आई जो उसने मुझसे कहा था। एस ए यंग बॉय, एक युवा लड़का, who he, he, he would go to school past an old temple, जो एक लड़का था वह मंदिर के पीछे से स्कूल जाता।
Where his father was a priest, जहाँ पर उसके पिता एक पुरोहित थे। He would stop briefly at the temple, वह मंदिर के पास थोड़ा रुकता था। And pray for a pair of shoes, और एक जोड़ी जूते के लिए प्रार्थना करता करता। थर्टी ईयर्स लेटर, तीस वर्ष बाद, I visit the I visit his town and the temple. तीस साल बाद जब मैंने उसके शहर और मंदिर आ, को देखने पुनः गई या वहाँ पर पुनः जो है हमारा दौरा हुआ। Which was now drowned in an air of desolation, which was now drowned in an air of desolation, जो अब बिल्कुल वीरान था। In the backyard where lived the new priest, in the backyard पिछवाड़े में, where lived the new priest जहाँ पर नया पुरोहित रहता था। There were red and white plastic chair, वहाँ पर लाल और सफ़ेद रंग की कुर्सियाँ थीं। A young boy dressed in a grey uniform, एक लड़का, a boy a young boy एक युवा लड़का, ड्रेस्ड इन ग्रे यूनिफॉर्म जो भूरे रंग के स्लेटी रंग के यूनिफॉर्म में था। वेयरिंग शूज एंड सॉक जो जूते और मोजे पहने हुए था। अराइव्ड पेंटिंग हाँफते हुए आया and threw his school bag, अपने स्कूल के बैग को फेंक दिया ऑन the folding bed चारपाई पर। लुकिंग एट the boy लड़के की तरफ देखते हुए, I remembered मुझे याद आया, द प्रेयर अनदर बॉय दूसरे लड़के की प्रार्थना, उसको याद करते हुए मुझे दूसरे लड़के की प्रार्थना याद आया। Had made to the goddess जो उसने देवी से, जो देवी थी उससे किया था। When he had finally got a pair of shoes, जब उसने अंत में एक जोड़ी जूते पा लिया। Let me never lose them, अब नहीं खोऊँगा। The goddess had granted his prayer, देवी ने उसकी प्रार्थना को स्वीकार कर लिया था। Young boys like the son of the priest, युवा लड़के जैसे पुरोहित के लड़-, पुरोहित का लड़का था। Now over shoes, अब जूते पहनते थे। But many other like the rag picker, rag picker माने होता है कूड़े उठाने वाले लड़के। In my neighbourhood remain shoes, but many other लेकिन अन्य जो लड़के थे लाइक the rake pickers कूड़े बीनने वाले लड़के, इन my neighbourhood मेरे आस पड़ोस के अन्य लड़के जो कूड़ा बीनने वाले थे, रिमेन शूजलेस अब भी वे बगैर जूते के रहते हैं। My acquaintance with the barefoot rag picker lead me to Seemapuri नंगे पैरों वाले बच्चों से मेरा परिचय मुझे सीमापुरी की ओर ले गया। A place on the periphery, periphery माने सीमावर्ती, ऑफ दिल्ली, जो दिल्ली का सीमावर्ती क्षेत्र था। Yet miles away from it, फिर भी वहाँ से मीलों दूर था। मेटी, मेटाफोरली माने होता है लाक्षणिक रूप से, लाक्षणिक रूप से अब भी यह मीलों दूर था दिल्ली से। दोज हु लिव हियर, जो बच्चे यहाँ पर, जो लोग यहाँ पर रहते थे, आर स्क्वेटर, वे यहाँ पर स्क्वेटर माने होता है एक प्रकार से जिसको आप बोल सकते हैं मतलब कोई आदमी आकर के कहीं पर रहे, अतिक्रमणकारी या अवैध रूप से। दो, those who live here are squatter, जो यहाँ पर थे वे अतिक्रमणकारी थे, यानी अवैध रूप से बस-, बसे हुए थे। Who came from Bangladesh back in 1971, जो 1971 ईस्वी में बांग्लादेश से आए हुए थे। Saheb family is among them, उसी में साहेब का परिवार भी था। Seemapuri was then a wilderness, तब सीमापुरी बड़ा सुनसान इलाका था, वीरान था। It is, it is, it still is, अब भी है, but it is no longer empty, लेकिन खाली नहीं है। In the structure of mud, दीवार जो थी, यहाँ जो घर बने हुए थे उनकी, उनका मतलब जो उनकी दीवारें मिट्टी की थी, विथ रूफ ऑफ टिन, और जो उनकी छतें थी टिन से छाई हुई थी, एंड टेरापुलिन माने होता तिरपाल से, और जो कच्चे घरों की जो छत थी वह टिन और तिरपाल से छाई हुई थी। डिवाइडेड ऑफ सेवेज, जो सीवर लाइन के बाद में थी, ड्रेनिंग ऑफ रनिंग वाटर, जो सीवर लाइन व उचित जो रनिंग वाटर है, उचित पानी का जो, जो जल निकासी वाला भाग था उसका अभाव था, वहाँ पर जल निकासी नहीं होती थी और नहीं उचित पानी आता था। लिव टेन थाउजेंड रेक पीपल, जहाँ पर लगभग दस हजार कबाड़ी रहते थे। They have lived here for many, for more than thirty year, वे यहाँ पर लगभग तीस साल से अधिक समय से रहते थे। विदाउट एन आइडेंटिटी, बगैर किसी परिचय के, वे वहाँ पर तीस साल से बगैर किसी परिचय के, अ, रहते थे।
विदाउट परमिट, बगैर किसी परमिशन के, बट विथ राशन कार्ड, लेकिन उनके पास राशन कार्ड था, that get their names on voter list, जिससे उनका नाम वोटर लिस्ट में था, and enable them buy to buy grain, जिससे उनको अनाज वो खरीद लेते थे। Food is more important for survival than an identity, लेकिन परिचय से अधिक भोजन महत्वपूर्ण होता है। सर्वाइवल माने जीवित होना, इम्पॉर्टेंट माने महत्वपूर्ण, आइडेंटिटी माने परिचय। If at the end of the day, यदि दिन के समापन पर we can feed our families, हम अपने परिवार को खिला सकते हैं, and go to bed without an aching stomach. Aching stomach, aching stomach माने होता है पेट में दर्द, और अपने परिवार का भरण पोषण कर लेते हैं। अर्थात कहने का मतलब ये हुआ कि पेट में दर्द नहीं होता, इसका मतलब खाली पेट। Go to bed without an aching stomach, और खाना खा करके वे सोते हैं। We would rather live here than in the field that give us no grain, तो यह हमारे लिए उन खेतों से अच्छा है जो गिव अस नो ग्रेन, जो हमको अन्न नहीं देते हैं। Said a group of women, औरतों के एक झुंड ने कहा, in the tattered sari, tattered माने फटी पुरानी होती है, जो फटी पुरानी साड़ी में थी। When I asked them, जब मैंने उनसे पूछा, why they left their beautiful land of green field and river, जब मैंने उनसे पूछा कि तुम लोगों ने अपने हरे भरे खेतों और नदियों को क्यों छोड़ दिया। Wherever they find food, जहाँ पर उनको भोजन मिलता जाता है, दे पिच देयर टेंट, वहीं पर वे अपने टेंट को गाड़ देते हैं, पिच माने गाड़ देना। दैट बिकम ट्रांसिट होम, जो उनका चलता फिरता घर हो जाता है। Children go up in the up in them, यहीं पर बच्चे बढ़ते हैं। Becoming parents in survive, becoming parents in survival, और जीने का एक हिस्सा हो जाते हैं। एंड सर्वाइवल इन Seemapuri means rag picker, और सीमापुरी में सर्वाइवल का मतलब होता है कूड़ा बीनने वाले। थ्रू द ईयर्स, वर्षों वर्षों के दौरान, it has acquired the proportion of a fine art, वर्षों के दौरान एक्वायर्ड द प्रपोर्शन भाग या हिस्सा ऑफ फाइन आर्ट, ललित कला का एक भाग हो गए। Garbage to them is gold, सोना उनके, कबाड़ उनके लिए सोना हो गया। It is their daily bread, यही उनके प्रतिदिन की रोटी है। A roof over their head, उनके सिर के ऊपर छत। Even if it is a leaking roof, चाहे उसमें पानी ही टपकता हो। But for a child it is even more, लेकिन but for a child it is even more, लेकिन यह एक बच्चे के लिए बहुत अधिक है। I sometime find a rupee, कभी कभी मुझे एक रुपया मिल जाता है। इवन टेन रूपी, दस रुपये की नोट भी मिल जाती है। साहेब से साहेब बताता है, हिज आईज लाइटिंग अप, उसकी आंखें चकाचौंध हो जाती हैं, मतलब वह खुश हो जाता है। When you can find a silver coin in the heap of garbage, जब तुम कूड़े के ढेर में से एक सिल्वर चांदी के सिक्के को पा जाते हो। You do not stop scrounging, तुम ढूंढना बंद नहीं करते हो। For there is a hope of finding more, क्योंकि वहाँ पर और पाने की आशा जग जाती है। It seems that for children, बच्चों के लिए महसूस होता है गार्बेज है जो meaning different from what it means to to their parents, लेकिन गार्बेज है या कूड़े को बीनना बच्चों के लिए और उनके माता पिता के लिए अलग अलग महत्व होता है। For the children it is a wrapped in wonder, बच्चों के लिए एक प्रकार के आश्चर्य भरी एक कवर होती है, गांठ होती है। For the elder it is a means of survival, लेकिन बड़े लोग बड़े लोगों के लिए है जीविका का साधन होता है। वन विंटर मॉर्निंग, एक ठंडी की सुबह, I see Sahib standing by the fence gate of the neighbourhood. एक सुबह ठंडी की सुबह मैं साहिब आलम, आलम को अपने पास के पड़ोस के एक चार दीवारी वाले गेट के सामने खड़ा पाती हूँ। Watching two young men dressed in white playing tennis, जहाँ पर दो आदमी सफ़ेद ड्रेस या कपड़ा पहन करके टेनिस खेल रहे थे। I like the game, मैं खेल पसंद करता हूँ। ही हम वह गाया मतलब गुनगुनाया, हम्स माने होता है गुनगुनाना। Content to watch it it standing behind the fence, जो स्थिर भाव से छहरदीवारी के पीछे खड़ा हुआ था। आई गो इनसाइड, मैं अंदर भी जाता हूँ। When no one is around, जब चारों तरफ कोई नहीं होता होता है। ही एडमिट एडमिट्स, वह सहमत होता है या कहता है, हामी भरता है। The door keeper get the gate keeper let lets me use the swing, जो गेट कीपर होता है वह हमको झूले का प्रयोग करने देता है। Saheb too is is wearing tennis shoes, Saheb भी टेनिस की टेनिस का जूता पहना हुआ था। That look strange, जो थोड़ा अलग दिखता था। Over his discoloured shirt and short, जो उसके शर्ट और पैंट पर थोड़ा डिस्कलर्ड दिखता था, अलग प्रकार का दिखता था। डिस्कलर्ड माना होता है पुराना। Someone gives them to me, किसी ने मुझको दे दिया। He says in the manner of an explanation, वह व्याख्या भरे स्वभाव से कहता है। The fact, तथ्य था, that they are discarded shoes of some rich boy, तथ्य था कि किसी धनी लड़के ने उसको त्याग दिया था। Who perhaps refuse to wear them, उसने उसको पहनने से इनकार कर दिया था। Because of a hole in one of them, क्योंकि उसके एक जूते में बिल हो गई थी, छेद हो गया था। डज not bother them, इसकी कोई परवाह नहीं। For one who has walked barefoot, वह जो नंगे पैर चलता है। Even shoes with a hole, उसमें उसके जूते में एक बिल हो। Is a dream come true, यह उसका सपना सच होता है। बट the game, लेकिन वह खेल he is a watching so intently, लेकिन वह खेल वह खेल जो इतने वह दृढ़ता से देख रहा था, is out of his reach, जो उसकी पहुंच से बाहर था, अर्थात उस खेल को वह नहीं खेल सकता था, उतनी सामर्थ्य नहीं थी। This morning, इस सुबह, Saheb is on his way to the milk booth, आज की सुबह साहेब जो है एक जहाँ पर दूध बिकता है, बूथ माने केंद्र होता है, दूध लेने जा रहा था। In his hand is a steel canister, उसके एक हाथ में लोहे का एक कनिस्टर था, डिब्बा था। I now work in a tea stall, अब मैं एक चाय की दुकान पर काम करता हूँ। डाउन the road, सड़क के नीचे, सड़क के नीचे मैं एक चाय की दुकान पर काम करता हूँ। He says pointing in the distance, वह दूर की तरफ इशारा करते हुए बोलता है।
I am paid eight hundred rupees, मुझे को, मुझको आठ सौ रुपये मिलता है, एंड ऑल माई मील, और पूरा भोजन। Does he like the job, क्या वह इस नौकरी को पसंद करता है? आई आस्क, मैंने पूछा। His face, उसका चेहरा, आई सी, मैं देखती हूँ, हैज लॉस्ट ऑफ केयर फ्री लुक, उसके चेहरे पर चिंता नहीं, चिंता नहीं थी। The steel canister seems heavier than the plastic bag, steel का कनिस्टर या जो बर्तन था वह प्लास्टिक के बैग से भारी महसूस होता था। He would carry so lightly over his shoulder, जो उसने अपने कंधे पर टांगा हुआ था। द बैग वाज हिज, जो बैग था वह उसका था। The container belong to the man, container उस आदमी का था, whom own the tea shop, जिसका, जिसकी चाय की दुकान थी। Saheb is a no longer his own master, अब साहेब स्वतंत्र नहीं था, अर्थात अब वह दूसरे के अधीन में काम करता था।